नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Mission Study पर। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम प्रसिद्ध महर्षि, योग महर्षि हैं महर्षि पतंजलि का जीवन परिचय पढ़ेंगे। महर्षि पतंजलि का जीवन परिचय। पतंजलि योग सूत्र के रचनाकार हैं जो हिंदुओं के छह दर्शन न्याय, वैशेषिक, सांख्य, योग, मीमांसा, वेदांत में से एक हैं। वैसे भारतीय दर्शन दो प्रकार के होते हैं, पहला आस्तिक दर्शन, दूसरा नास्तिक दर्शन। यहाँ पर हिंदुओं के दर्शन की बात कही गई है। हिंदुओं के दर्शन छह हैं और नास्तिक दर्शन जिसमें देवताओं यानी ईश्वर पर विश्वास नहीं किया जाता। आस्तिक दर्शन में वेदों पर विश्वास किया जाता है, वेदों की निंदा नहीं की जाती। इसलिए हिंदुओं के यहाँ पर आस्तिक दर्शन की गणना की गई है। तो महर्षि पतंजलि जो हैं वह योग सूत्र के रचनाकार हैं। महर्षि पतंजलि योग सूत्र के रचनाकार हैं। जो हिंदुओं के छह दर्शन, ये छह दर्शन आस्तिक दर्शन है। पहला दर्शन है आस्तिक न्याय दर्शन, दूसरा वैशेषिक दर्शन, तीसरा सांख्य दर्शन, चौथा योग दर्शन, पांचवा मीमांसा दर्शन, छठा वेदांत दर्शन। इसके अलावा ये तो तीन हुए, सॉरी ये छह आस्तिक दर्शन है। इसी के अलावा तीन नास्तिक दर्शन भी हैं। नास्तिक दर्शन के अंतर्गत चार्वाक दर्शन, चार्वाक दर्शन जो है इसे, इसने जो है वह वेदों को निंदनीय माना है। चार्वाक दर्शन, बौद्ध दर्शन और जैन दर्शन, ये तीन जो दर्शन है चार्वाक, बौद्ध और जैन, ये तीन दर्शन जो हैं वह नास्तिक दर्शन माने जाते हैं। जबकि न्याय, वैशेषिक, सांख्य, योग, मीमांसा और वेदांत, ये छह दर्शन आस्तिक दर्शन माने जाते हैं और तीन नास्तिक दर्शन माने जाते हैं। भारतीय दर्शन परंपरा दो दर्शनों पर आधारित रही है, आस्तिक दर्शन और नास्तिक दर्शन। आस्तिक दर्शन के अंतर्गत ये छह दर्शन हैं, जबकि नास्तिक दर्शन के अंतर्गत चार्वाक, बौद्ध और जैन दर्शन की कल्पना की गई है। अब जैसे कि हमने देखा कि महर्षि पतंजलि योग सूत्र के रचनाकार हैं, जो हिंदुओं के छह दर्शन न्याय, वैशेषिक, सांख्य, योग, मीमांसा, वेदांत में से एक हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो योग दर्शन, इसमें से योग दर्शन के जो रचनाकार हैं वह महर्षि पतंजलि हैं। भारतीय साहित्य में पतंजलि के लिखे हुए तीन मुख्य ग्रंथ मिलते हैं। अब भारतीय साहित्य में, भारतीय परंपरा में यदि हम देखें तो महर्षि पतंजलि के तीन मुख्य ग्रंथ देखने को मिलते हैं।
जो कि इस प्रकार है। पहला मुख्य ग्रंथ है महर्षि पतंजलि का योग सूत्र, दूसरा है अष्टाध्यायी, तीसरा है सॉरी दूसरा है अष्टाध्यायी पर भाष्य और तीसरा है आयुर्वेद पर ग्रंथ। तो महर्षि पतंजलि के जो तीन मुख्य ग्रंथ हमें देखने को मिलते हैं, पहला है योग सूत्र, दूसरा है अष्टाध्यायी पर भाष्य, तीसरा है आयुर्वेद पर ग्रंथ। कुछ विद्वानों का मत है कि ये तीनों ग्रंथ एक ही व्यक्ति ने लिखे, अन्य की धारणा है कि ये विभिन्न व्यक्तियों की कृतियां हैं। अब विद्वानों के अनुसार अलग अलग मत दिए गए हैं। कुछ विद्वानों का मानना है कि ये जो तीनों ग्रंथ हैं, योग सूत्र, अष्टाध्यायी पर भाष्य और आयुर्वेद पर ग्रंथ, यह तीनों जो है वह एक ही व्यक्ति महर्षि पतंजलि ने लिखे हैं, जबकि कुछ अन्य विद्वानों की धारणा है कि ये विभिन्न व्यक्तियों की कृतियां हैं अर्थात रचना है। पतंजलि ने पाणिनि के अष्टाध्यायी पर अपनी टीका लिखी जिसे महाभाष्य का नाम दिया गया। अब महर्षि पतंजलि ने पाणिनि के अष्टाध्यायी अष्टाध्यायी जिसमें कि आठ अध्याय और चार सौ सूत्र मिलते हैं। कहा गया है कि पतंजलि ने पाणिनि के अष्टाध्यायी पर अपनी टीका लिखी जिसे महाभाष्य का नाम दिया गया। यहाँ पर देख लेते हैं महाधन महाधन भाष्य समीक्षा टिप्पणी विवेचन आलोचना। देख लेते हैं तो यहाँ पे महाधन आशय का सॉरी महाधन भाष्य का होगा महाभाष्य। इनका काल कोई 200 ईस्वी पूर्व माना गया है। अब पतंजलि का महाभाष्य महाभाष्य का काल यहाँ पर 200 ईस्वी पूर्व माना गया है। महर्षि पतंजलि महान चिकित्सक थे। महर्षि पतंजलि जिन्होंने आयुर्वेद पर ग्रंथ लिखे, पतंजलि से इनका संबंध था, तो इन्होंने मह, जो महर्षि पतंजलि जो हैं ये महान चिकित्सक थे और इन्हें ही चरक संहिता का प्रणेता माना जाता है। कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में यह प्रश्न भी पूछा गया है कि चरक संहिता के प्रणेता कौन है, तो चरक संहिता के प्रणेता महर्षि पतंजलि हैं और योगसूत्र पतंजलि का महान अवदान है। महर्षि पतंजलि योगसूत्र का महान अवदान है। पतंजलि रसायन विद्या के विशिष्ट आचार्य थे। अब महर्षि पतंजलि जो थे वे रसायन विद्या के विशिष्ट आचार्य थे। अभ्रक, विंदास, अनेक धातु योग और लोह शास्त्र इनकी देन है। महर्षि पतंजलि की देन है हमें अभ्रक, विद्वांस, अनेक धातु योग और लोह शास्त्र। पतंजलि संभवतः पुष्यमित्र शुंग के शासनकाल में थे। राजा भोज ने इन्हें तन के साथ मन का भी चिकित्सक कहा है। अब महर्षि पतंजलि जो हैं वह पुष्यमित्र शुंग के शासनकाल में थे और राजा भोज ने इन्हें तन के साथ मन का भी चिकित्सक कहा है। संभवतः पुष्यमित्र शुंग का जो रचना काल है वो इस प्रकार है। पुष्यमित्र शुंग का रचना काल है यह पुष्यमित्र शुंग का रचना काल है। नहीं, राजा भोज ने, अब जबकि राजा भोज ने इन्हें तन के साथ मन का भी चिकित्सक कहा है। महर्षि पतंजलि का सामान्य परिचय देख लेते हैं। ये गोनर्द संभवतः गोंडा जिला के निवासी थे। महर्षि पतंजलि का जो निवास स्थान है वह गोंडा जिला गोनर्द बताया जा रहा है। बाद में वे काशी बस गए। महर्षि पतंजलि बाद में काशी बस गए। इनकी माता का नाम गौणिका था। महर्षि पतंजलि का माता का नाम था गौणिका। पतंजलि शुंग वंश के शासनकाल में थे। पुष्यमित्र शुंग जिनका रचना काल एक सौ पचानवे ईस्वी से एक सौ बयालीस ईस्वी थे के शासनकाल में महर्षि पतंजलि थे। डॉक्टर भंडारकर ने पतंजलि का समय एक सौ अट्ठावन ईस्वी पूर्व, द बोथलिक ने पतंजलि का समय 200 ईसा पूर्व एवं कीथ ने उनका समय 140 से 150 ईसा पूर्व माना है। अब यहाँ पर तीन विद्वानों का जिक्र किया गया है, जैसे कि पहला है डॉक्टर भंडारकर। डॉक्टर भंडारकर ने पतंजलि का समय एक सौ अट्ठावन ईस्वी पूर्व और द बोथलिक ने पतंजलि का समय 200 ईसा पूर्व और कीथ ने, डॉक्टर कीथ ने इनका समय 140 से 150 ईसा पूर्व माना है। उन्होंने पुष्यमित्र शुंग का अश्वमेध यज्ञ भी संपन्न कराया था। महर्षि पतंजलि ने पुष्यमित्र शुंग का अश्वमेध यज्ञ भी संपन्न कराया जाता था। प्राय अश्वमेध यज्ञ जो है वह अपने राज्य का विस्तार करने के लिए कई राजाओं ने किया था। जैसे रामायण में श्री राम ने भी अपने राज्य का विस्तार करने के लिए अश्वमेध यज्ञ किया था। उसी प्रकार समुद्रगुप्त मौर्य और अनेक प्रतापी राजाओं ने अपने राज्य का विस्तार करने के लिए अश्वमेध यज्ञ का आयोजन किया है। अब उनका अश्वमेध यज्ञ जो है वह महर्षि पतंजलि के द्वारा ही संपन्न कराया हुआ था। इनका जन्म गोनार्द गोंडा जो कि उत्तर प्रदेश में हुआ था। अब इनका जो जन्म है वह गोनार्द गोंडा जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है, वहां पर उनका जन्म हुआ था। बाद में वे काशी चले गए थे। ये व्याकरण आचार्य पाणिनि के शिष्य थे। अब जैसे कि महर्षि पतंजलि जो हैं वे व्याकरण के आचार्य हैं, पाणिनि पाणिनि के शिष्य भी माने जाते हैं। काशीवासी आज श्री श्रावण कृष्ण पंचमी नाग पंचमी को छोटे गुरु का बड़े गुरु का नाग लो भाई, नाग लो कहकर नाग के चित्र बांटते हैं। तो काशीवासी आज भी श्री श्रावण कृष्ण नाग पंचमी को, काशीवासी जो है नाग पंचमी के दिन श्रावण की जो नाग पंचमी आती है उनको छोटे गुरु का बड़े गुरु का नाग लो भाई नाग लो कहकर नाग के चित्र बांटते हैं, क्योंकि पतंजलि को शेषनाग का अवतार माना जाता है। अब कारण बताया गया है कि पतंजलि जो है वह शेषनाग का अवतार है, इसलिए काशी के वासी आज भी श्री श्रावण कृष्ण की श्रावण जो है श्रावण श्रावण कृष्ण की जो नाग पंचमी आती है उनको छोटे गुरु का बड़े गुरु का नाग लो भाई कहकर नाग के चित्र मानते हैं, क्योंकि वे उन्हें पतंजलि को शेषनाग का अवतार मानते हैं। कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में यह प्रश्न भी पूछा गया है कि किस किस त्रिमुनियों में से किस त्रिमुनि को शेषनाग का अवतार माना गया है। तो क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया है कि संस्कृत के त्रिमुनि में किस मुनि को शेषनाग का अवतार माना गया है। आपके सामने चार विकल्प होते हैं। पहला जैसे कि महर्षि पाणिनि, दूसरा महर्षि कात्यायन, तीसरा महर्षि पतंजलि और चौथा होगा महर्षि पिंगल। इस तरह से आपको चार विकल्प दिए जाएंगे। इसमें से आपको बताना होगा कि संस्कृत के त्रिमुनि, त्रिमुनि सुनते ही आपके सामने तीन मुनि आने चाहिए। पहला पाणिनि, दूसरा कात्यायन, तीसरा पतंजलि। यह त्रिमुनि है संस्कृत के। तो संस्कृत के त्रिमुनि है महर्षि पतंजलि, जिन्होंने शेषनाग का अवतार माना गया है। अब एक सूत्र दिया गया है महर्षि पतंजलि के योग सूत्र से यह सूत्र है, तो देख लेते हैं योगेश, देख लेते हैं सूत्र। योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलम शरीरस्य च वेदकेन यो अपाकरोत्तम प्रवरम मुनीनां पतंजलि प्रांजलि रा नो अत्तो अस्मि। यह महर्षि पतंजलि का सूत्र है जिसका अर्थ इस प्रकार है। चित्त शुद्धि के लिए योग, योग सूत्र, वाणी शुद्धि के लिए व्याकरण महाभाष्य और शरीर शुद्धि के लिए वैदिक शास्त्र चरक संहिता देने वाले मुनि श्रेष्ठ पतंजलि को प्रणाम। अब पतंजलि के एक शिष्य ने लिखा होगा, संभवतः यह महर्षि पतंजलि के एक शिष्य ने ही लिखा होगा। उनका आशय इस प्रकार है कि योगे से चित्तेन पदेन वाचाम, यानी कि चित्त की शुद्धि के लिए मन, चित्त होगा मन, मन की शुद्धि के लिए योग, योग सूत्र, मलम शरीरस्य च वेदकेन, वाणी शुद्धि के लिए व्याकरण। व्याकरण से आशय होगा कि महर्षि पतंजलि ने अष्टाध्यायी, अष्टाध्यायी के ग्रंथ में लिखा था भाष्य, महा और भाष्य, महाभाष्य, और यह अपाकरोतम प्रवरम मुनिनाम पतंजलि प्रांजलि निरोध अस्मि वेदिकेन शरीरस्य च वेदिकेन, शरीर शुद्धि के लिए वैदिक शास्त्र चरक संहिता, चरक संहिता के जनक महर्षि पतंजलि को माना गया है। देने वाले सर्वश्रेष्ठ मुनि पतंजलि को प्रणाम। मुनिनाम पतंजलि प्रांजलि अंतो अस्मि, प्रांजलि अंतो अस्मि का मतलब होगा प्रणाम।
मित्रों, इसी के साथ आज का हमारे ये वीडियो कंप्लीट होता है।